आरेसेस बीजेपी के सरकार में अम्बेटरवादी है, विचाय सौतंतरवादी है, लेखन सौतंतरवादी है और व्यक्ति सौतंतर मानने वाले जो है उनके सामने एक जोनोती खड़ी की है आरेसेस बीजेपी ने एलान किया है कि अगर वो दोबारा सब्ता में आते हैं 2019 को, उसके बाद में आसानी से वो 2022 को राज़सावा में भी मिजोरिटी मिल सकती है, बहुमत मिल सकता है दोनों ही सबागरा में बहुमत मिलने के बाद, वो जो नया भारत मिर्मान करने की गोश्टना कर रहे है, उसको वो पूरा कर सकते हैं उनका नया भारत का मतलब है नया सविदा नगाश अविदान आया तो उसमें ना आरक्षन देगा, ना व्यक्ति स्वातनता होगा, ना लिखने का अभिकार होगा, और ना आज की जो डिमोक्रासी है, वो डिमोक्रासी देगा मैं इसलिए सभी वर्गों से ऐलान करता हूँ, कि ये जो एक खत्रा मंगरा रहा है, उसको चुनोती देने के लिए, उसके साथ लड़ने के लिए, एक वेचारी संगर से सुर्वात करने के लिए, 15 अक्तोबर को अमदाबाद शहर में नवाज जर्ण जो मैदान है, उस मैदान की घोष्णा की जाएगी, इस एलान की घोष्णा की जाएगी, और वहीं से एक नया भारत के विरुद, एक आंदूलन शुरुआद करने की घोष्णा भी होगी, मैं तमाँ अमबिटरवादियों एलान करता हूँ, 24 स्वासंदवादी है, लिखन स्वासंदवादी है, 31 स्वासंदवादी है, उनसे भी एलान करता हूँ, कि आप इस लगाई में सयोग देंगे, और आपका सयोग जो है, 16-15 अक्तोबर को अमदाबाद शहर में जो रैली हो आप सरीख होंगे, एक ताकत बताएंगे, और बीजेपी और आरेट सेथ का मकसद जो है, वो पूरा नकरने की कसम हम महाँ पर खाएंगे, और एक नया अंजोलन महाँ से शुरुआत करेंगे, मैं उमिद करता हूँ, कि आप इस जंद में सामिल होंगे, सयोग देंगे, और इसको खामिया बनाने के लिए पूरी ताकत भी देंगे, इनी शब्दों के साथ मैं से रज़ा लेता हूँ, जैवीन, जैवार